दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि करीब करीब एक दशक पहले indian air force के द्वारा अपने बेड़े में C-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों को शामिल किया गया था और पिछले एक दशक में indian air force के बेड़े में 11 c-17 globemaster 3 aircraft शामिल हो चुका है, जो कि केवल मात्र indian air force के सबसे हैवी पेलोड वाले ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट ही नहीं है, बल्कि सबसे टेक्नोलॉजिकली सोफिस्टिकेटेड और एडवांस ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट भी है। पर दोस्तों, अब एक दशक के बाद ये C-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों के वजह से indian air force को और एक स्ट्रेटेजिक लेवरेज मिलने वाला है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक अमेरिका के द्वारा c-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों को एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों से अब एक Bomber एयरक्राफ्टों में कन्वर्ट किया जा चुका है और इन एयरक्राफ्टों के द्वारा जरूरत पड़ने पे भारी मात्रा में क्रूज मिसाइलों के द्वारा भी दुश्मन के ऊपर हमला किया जा सकता है। अब दोस्तों, आप लोगों को ये भी पता होगा कि दुनिया का one of the most powerful air force और बड़े एयरफोर्स होने के बावजूद भी indian air force के पास फिलहाल कोई डेडिकेटेड Bomber एयरक्राफ्ट नहीं है, जो कि एक तरीके से indian air force के लिमिटेशन है। हालांकि डिफेंस एक्सपर्टों के मुताबिक फिलहाल indian air force को डेडिकेटेड Bomber एयरक्राफ्टों का आवश्यकता नहीं है और indian air force के Bomber एयरक्राफ्टों के जो रिक्वायरमेंट है वो काफी हद तक सुखोई 30 एमकेआई एयरक्राफ्टों के द्वारा पूरा किया जा सकता है। पर दोस्तों, इंस्टेंटली अगर indian air force को दुश्मन के टेरिटरी के डीप अंदर घुस के बॉम्बिंग करने का आवश्यकता हुआ तो ये आवश्यकता मल्टी रोल एयरक्राफ्टों के द्वारा नहीं पूरा किया जा पाएगा, क्योंकि मल्टी रोल एयरक्राफ्टों के पास ना ही इतने हैवी कैपेबिलिटी होता है कि ये एक साथ कई सारे हथियारों को कैरी कर सके और ना ही Bomber एयरक्राफ्टों के जैसे इतने लॉन्ग रेंज का कैपेबिलिटी होता है। पर दोस्तों, जिस तरीके से अमेरिका के द्वारा c-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों को एक क्रूज मिसाइल कैरियर के रूप में परिवर्तित किया जा रहा है, तो उसे देखते हुए अब एक बात तो ये साफ हो गया है कि आने वाले समय में भारत के Bomber एयरक्राफ्टों के काफी बड़े रिक्वायरमेंटों को इन c-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों के द्वारा पूरा किया जा सकेगा और भारत जो एयर लॉन्च निर्भय क्रूज मिसाइलों को डेवलप करने का एक प्रयास कर रहा है, इन मिसाइलों को भी c-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों के साथ जोड़ा जा सकेगा। अब करंटली देखा जाए तो c-17 globemaster 3 aircraft जो है वो ट्रूप्स और कार्गो कैपेबिलिटी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, मतलब ये भारी भरकम सामानों को एक जगह से दूसरा जगह ले जा सकता है। पर निर्भय जैसे क्रूज मिसाइलों को अगर इन एयरक्राफ्टों में जोड़ा जाता है तो नो डाउट इन एयरक्राफ्टों के साथ दुश्मन के टेरिटरी के काफी डीप अंदर तक घुस के हमलों को अंजाम दिया जा सकेगा। और ऊपर से अगर निर्भय क्रूज मिसाइलों को देखा जाए तो ये भी करीब करीब किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बनाने का क्षमता रखता है, जिस वजह से C-17 globemaster 3 अपने आप को दुश्मन के डिटरेंस रेंज के बाहर रख के मतलब एक सेफ़ डिस्टेंस में रह के भी टारगेट को निशाना बना सकेगा। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूँ कि ऑलरेडी निर्भय मिसाइलों के लैंड लॉन्च वेरिएंट या फिर कह तो सरफेस टू सरफेस वेरिएंटों को आईटीसीएम मिसाइल के रूप में ऑलरेडी भारत के द्वारा सफलतापूर्वक टेस्ट किया जा चुका है। और कुछ ही समय पहले अलग अलग खबरों में यह भी दावा किया गया है कि अब भारत के द्वारा इन मिसाइलों के शिप लॉन्च एंटी शिप वेरिएंटों को तैयार किया जाएगा, जबकि शिप लॉन्च एंटीशिप वेरिएंट के बाद इसके एयर लॉन्च वेरिएंट बनेगा। निर्भय एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है जो कि अपने रेंज और अपने स्टेल्थ फीचर के लिए जाना जाता है और इन मिसाइलों के एयर लॉन्च वेरिएंट बनने का सिंपल मतलब यह है कि तुरंत ही इन मिसाइलों को सुखोई थर्टी एम के आई राफेल और इवन indian air force के लिए बनाए हुए स्वदेशी एयरक्राफ्टों में भी इंटीग्रेट किया जा सकेगा। पर अगर c-17 globemaster 3 जैसे एयरक्राफ्टों में इसे इंटीग्रेट किया जाता है तो इन एयरक्राफ्टों के पेलोड क्षमता को देखते हुए माना जा रहा है कि काफ़ी बड़े मात्रा में मिसाइलों को आसानी से c-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों के द्वारा कैरी किया जा सकेगा। मतलब ऐसे एक c-17 globemaster 3 दुश्मन के टेरिटरी के अंदर घुस के ताबड़तोड़ हमला करके दुश्मन का हालत खराब करने के लिए काफ़ी होगा। दोस्तों, indian air force के पास जो c-17 globemaster 3 aircraft है, अगर इसके आकार को देखा जाए तो ये आकार में काफ़ी बड़ा एयरक्राफ्ट है और करीब करीब ये 77,519 किलोग्राम तक के पेलोड को कैरी कर सकता है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक केवल मात्र तीन क्रू मेंबरों के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को ऑपरेट किया जा सकता है। हालाँकि अगर बॉम्बिंग के रोल में इन एयरक्राफ्टों का उपयोग किया जाता है तो संभावनाएँ है कि अधिक क्रू मेंबरों का आवश्यकता पड़े। पर वहीं पे इन एयरक्राफ्टों की अगर रेंज को देखा जाए तो मीडिया रिपोर्टों में क्लेम किया जाता है कि इन एयरक्राफ्टों के पास करीब करीब 11,540 किलोमीटर के फेरी रेंज क्षमता है और अगर फुल पेलोड कैपेबिलिटी में भी ये उड़ान भरता है तब भी 4480 किलोमीटर के डिस्टेंस को आसानी से ये कवर कर सकता है। ऊपर से अगर सर्विस सीलिंग मतलब ऊंचाई में जाने का क्षमता देखा जाए तो ये भी 14 किलोमीटर से अधिक मतलब 45,000 फीट तक है, जो कि इन एयरक्राफ्टों को दुश्मनों के कई तरीके के एयर डिफेंस मिसाइलों से भी बाहर रख पाएगा। हालाँकि दोस्तों, चाइना जैसे देश और पाकिस्तान जैसे देश के खतरे को देखते हुए तो यही लग रहा है कि फ़िलहाल भारत को Bomber एयरक्राफ्टों का आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये दोनों ही देश भारत के साथ लैंड बॉर्डर शेयर करता है और मल्टी रोल एयरक्राफ्ट मतलब सुखोई थर्टी एमकेआई जैसे एयरक्राफ्टों के द्वारा ही काफ़ी डीप अंदर तक घुस के इन देशों के स्ट्रेटेजिक ठिकानों को निशाना बनाया जा सकता है। पर वहीं पे भविष्य में अगर indian air force को समुद्र के रास्ते में चाइना के कोस्टल सिटी तक जाके टारगेटों को निशाना बनाने का आवश्यकता पड़ता है तो ऐसे मौके में C-17 globemaster 3 जैसे जो एयरक्राफ्ट है वो indian air force को काफी बड़े मात्रा में मदद कर पाएगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे C-17 globemaster 3 एयरक्राफ्टों को लेके बड़ा खबर आ रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ indian air force के अपाचे हेलीकॉप्टरों को लेके भी एक बड़ा खबर आ रहा है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक लद्दाख में स्थित indian air force के अपाचे हेलीकॉप्टर से करीब करीब 400 के आसपास स्टैंडर्ड इक्विपमेंटों को रिमूव कर लिया गया है। अब यहाँ पे दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि जो indian air force है ऑलरेडी 22 अपाचे हेलीकॉप्टरों को ऑपरेट करता है और indian air force के बाद इंडियन आर्मी के द्वारा भी करीब करीब 6 अपाचे हेलीकॉप्टरों को अमेरिका से खरीदा जा चुका है। हालांकि अब तक इंडियन आर्मी को अपाचे हेलीकॉप्टरों का डिलीवरी नहीं हुआ। और दोस्तों ये जो अपाचे हेलीकॉप्टर है इसे indian air force के तरफ से साल 2020 में चाइना के साथ झड़प के दरमियान भी लद्दाख रीजन में मतलब हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में डिप्लॉय किया जा चुका है। और अब रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि अप्रैल 2024 में indian air force के एक अपाचे हेलीकॉप्टर जो लद्दाख में एहतियातन लैंड किया था उसे एक महीने के ऑपरेशन के बाद वापस लाया जा रहा है। बोइंग के ये जो अपाचे हेलीकॉप्टर है ये असल में अप्रैल 2024 में खारदुंगा पास के नॉर्दर्न सेक्टर में लैंड किया था। और दोस्तों अब बताया जा रहा है कि इस हेलीकॉप्टर को डिसमेंटल करके रोड माध्यम से लेह तक ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों ये जो रेस्क्यू मिशन है ये indian air force के लिए काफी चुनौतीपूर्ण बना हुआ है, क्योंकि जहां पे ये हेलीकॉप्टर लैंड किया था वो करीब करीब 12,000 फुट के ऑल्टीट्यूड में है और इस हाई ऑल्टीट्यूड कंडीशन के वजह से हेलीकॉप्टर को चिनूक हेलीकॉप्टर के द्वारा भी एयरलिफ्ट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि चिनूक हेलीकॉप्टरों का भी पेलोड और ऑल्टीट्यूड को लेके एक लिमिटेशन है। रिपोर्टों के मुताबिक हेलीकॉप्टर को वापस लाने के लिए विशेषज्ञों के एक टीम हाइक करके उस हाई ऑल्टीट्यूड रीजन तक पहुंचा और उसके बाद क्षति को जांचा गया और फिर हेलीकॉप्टर को डिसमेंटल किया गया। और फिर हेलीकॉप्टर को डिसमेंटल करने के बाद इसे हाथ से ही नजदीकी रोड तक ले जाया गया और फिर ट्रक के माध्यम से इसे लेके एयरबेस में लाया जा रहा है। हालांकि हेलीकॉप्टर के एयरफ्रेम और इसमें इस्तेमाल होने वाले इंजन का वजन काफी अधिक होने के वजह से इसे ना हाथ से उठाया जा सकता है और ना ही इसे ऊपर से नीचे इस तरीके से लाया जा सकता है। और इस वजह से स्पेशलाइज्ड क्रेन को भी उस साइड में ले जाया जा रहा है ताकि एयरफ्रेम और इंजन को लिफ्ट किया जा सके और फिर वापस लेह तक लाया जा सके। और दोस्तों एयरफ्रेम को ट्रक में लोड करना इन क्रेनों का सबसे आखिरी काम होगा, जिसके लिए क्रेन को लंबे स्टील वायर से भी लैस किया जा रहा है ताकि आसानी से इसे लिफ्ट किया जा सके और एयरफ्रेम को किसी भी तरीके का कोई भी डैमेज ना हो।
हालांकि दोस्तों इस तरीके से हेलीकॉप्टर लैंड करने के बाद उसे अगर डिसमेंटल करके रेस्क्यू करना पड़ रहा है तो ये अपाचे हेलीकॉप्टरों के ऊपर एक बहुत बड़ा धब्बा है और साथ ही साथ ये indian air force के अपाचे हेलीकॉप्टरों के क्षमता को लेके भी एक क्वेश्चन बनाता है। लेकिन इस रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद एक बात तो ये साफ हो गया है कि indian air force के अधिकारियों के पास इतना क्षमता है कि ये हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में और इवन डिफिकल्ट टेरेन में भी महीनों तक ऐसे रेस्क्यू मिशन को अंजाम दे सकते हैं और अपने क्षतिग्रस्त हुए हथियारों को कभी भी ऐसे रीजन में छोड़ के नहीं आएंगे। और दोस्तों इससे indian air force के रेस्क्यू कैपेबिलिटी का जहां पे पहचान मिल रहा है तो वहीं पे ये भी साबित हो गया कि दुनिया में सबसे कैपेबल एयरफोर्सों में से एक के रूप में क्यों indian air force को देखा जाता है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो रेस्क्यू मिशन है क्या ये indian air force के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था और या फिर इस तरीके का घटना घटना ही नहीं चाहिए? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस video को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक video में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।